हाई गाईज अब वर्म वेल्कम टो स्काई इंसिटूट गाईज हम आज एनिमेशन टैग करने जा रहे हैं जैसे कि मैरे टैटल में लिखा हुआ है यहाँ भी आ रहा है एनिमेशन टैग तो गईज जो हमारा है एस्टमल 5 का एनिमेशन टैग है उसका नाम है मार क्यू और रिमेंबर दिस की यहाँ पे 2 यह आती है ठीक है और इसे ओपन करेंगे एंड क्लोज करेंगे यह पेयर्ड टैग है एक ठीक है गाईज तो यह से एनिमेशन टैग के नाम से जाना जाता है जैसे कि मैं आपको एक दिखातो उसका example मैंने यहाँ आप इभी save करा अब इखार इसे open करा है and close करा है तो यहाँ पर आप देखे यह animate होने लग जाएगा इसका institute look at this इसके constant speed है और यह अपना scroll होते वे आ रहा है देखे so guys सबसे पहले इसके attribute की बात करी जाए तो यहाँ पर आ जाता है हमारे पास scroll amount scroll amount मतलब यहाँ की speed यानि की mark क्योंकि हमारी speed जैसे कि जो guys speed होती है बहुत सारी websites पर ज्यादतर होती है 5 ठीक है 5 save करेंगे refresh करेंगे ठीक है तो यह ज्यादतर websites पर दिखते है जैसे government websites होती है तो आपको वहाँ पर यह speed दिखेगी अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ पर कर सकते है look at this 10 कर दिया से refresh करूँगा तो speed double ठीक है ऐसी आप अपने हिसाब से जितना भी आपको requirement हो आप उसकी speed दे सकते है देखिए ठीक है यहाँ पर 20 speed अभी तो भलाल बहुत जादा हो गई है ठीक है इसे वह fast and furious नहीं बनाना है इसे मारको टागे राकना है ठीक है तो यह हुआ हमारा एक scroll amount गई दूसरा आता है अगर इसे background color कोई देना हो तो यानिकी bg color remember this again color में यू नहीं आता है ठीक है तो यहाँ पर मैंने लिखा bg color और मैं यहाँ पर इसे color दूँगा yellow ठीक है मैंने दिया save करूँगा refresh यह देखिए इसके background में yellow color आ चुका है अब इसके next attribute की तरफ चलते है जो की है direction ठीक है अब direction में क्या क्या होता है यसे direction मैं यहाँ पर देता हूँ left ठीक है save करा refresh करूँगा तो look at this कि right to left जा रहा है ठीक है direction left यानि कि by default भी पहले से हम देख रहे थे कि वो right से left ही जा रहा था यानि कि जो इसके direction by default थी left ही थी अब मैं करूँगा right तो यह left से right के दरफ जाएगा यह देखिए save करता हूँ मैं यह देखिए left से right के दरफ जा रहा है ठीक है इसके direction mode 4 होती है हमारी जैसे left और right मैंने दिखा दिया आपको अब up करता हूँ तो यह देखिए नीचे से आपके दरफ जाएगा look at this ठीक है यह नीचे से आपके दरफ जा रहा है और down करूँगा तो समझ गए ना समझारिक जरुवत तो नहीं है अब ठीक है you are smart मैं पता है मुझे ठीक है तो यहाँ पर मैंने आपको 4 direction बता दी है रिफ्रेश करूँगा तो देखिए यह height आ चुकी है इसकी ठीक है तो आप height का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं और width का भी आप सेम यूज कर सकते हैं लेकिन width आपको ध्यान लखना है percentage में देनी है ठीक है जैसे कि मैंने यहाँ पर width देके दिखाता हूँ आपको look at this मैंने आप दिया 70% ठीक है तो यहाँ पर इस तरीके से राइट तो यह हमारी जो screen है यहाँ पर ब्राउजर है यह 100% है इसका और उसका यहाँ पर 70% यह ले चुका है guys next attribute बड़ा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यह बहुत जादा important है जैसे कि मैं आपको बताने चाहता हूँ कि marky हमारा यहाँ से start हो रहा है ठीक है यह थोड़ा सा आगे हो horizontally थोड़ा यहां से हो इस तरीके से यहां से हो तो उसके लिए हमारा एक attribute आता है जिसका के नाम है horizontally space जिसको कि हम shorter में करते है एच इस पेस जैसे कि मैं चाहता हूँ कि 100 pixels के बाद मेरा मार्क यह start हो तो मैं save करूंगा यह देकि 100 pixels आगे बढ़ जाएगा और देखें यही से mark start हो रहा है यहां से ना start होके वह यहां से start हो रहा है look at this अब दूबार आएगा यहां से आप लिक v space भी use कर सकते हैं ठीक है जैसे कि मैं आप यह 100 pixels save करूंगा यह देखिए v space अब यहां पर आप कर सकते हैं ठीक है इसके जो positioning है आप h space v space से कर सकते हैं जो मैं next attribute बताने जा रहा हूं यह बहुत ही जादा अच्छा है इसकी वएसे mark you यानि कि जो हमारा animation tag है उसमें अलग ही टेस्ट आ जाता है जिसका की नाम है behavior ठीक है बी हे भी कियर ठीक है remember this you is deprecated because American English ठीक है तो यहां पर you नहीं आएगा behavior में तो जो by default इसका जो behavior है वो है scroll ठीक है जैसे कि मैं आप save करूंगा आप देखिए बिल्कुल सेम रहेगा कोई इसमें change नहीं आएगा ठीक है कोई change नहीं आएगा ठीक है अब alternate करके दिखाता हूं मैं आपको alternate में क्या होगा अच्छा मैं थोड़ी सी speed बलाएता हूं ताकि थोड़ा काम जल्दी हो जाए ठीक है save करेता हूं alternate में क्या होगा कि मार की यहां से जाएगा यहाई से टकरा के वापिस आएगा और यहाई से टकरा के वापिस आएगा डिशुम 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 इस तरीक से ये behavior alternate होता है ठीक है गाई एक और होता है slide लेकिन वो आपको अभी पता नहीं चलेगा अगर मैं आपको बताने बीचाओंगा तो आपको same as scroll लगेगा तो मैं अभी एक attribute बताने के बाद मैं आपको बताता हूँ ठीक है दो एंड तीन यह बंद हो चुक है ठीक गईज अब मैं यहाँ पर एक बार slide करूँगा आपको दुबारा दिखाऊंगा एक बार यहाँ पर slide करता हूँ ठीक है refresh करता हूँ वन टू त्री यहाँ पर आगे खतब हो जाएगा खतम हो गया ठीक है तो slide मैं आपके यहाँ पर रुख गया आपने देखा अगर मैं scroll करता हूँ जो इसका by default behavior है ठीक है यहाँ पर आके नहीं रुखेगा वो गयाब हो जाएगा ठीक है यह देखिएगा अभी वन टू और यह चला जाएगा यहाँ पर नहीं रुखेगा ठीक है तो slide और scroll में यहीं फर्क है ठीक है तो आपने क्या क्या पढ़ लिया भी scroll amount यानि कि speed background color जो कि हम कोई भी दे सकते है direction कि यह कहां से जाना है ठीक है तरसे कि right लिखेंगे तो left to right जाएगा अगर left नहीं है आपको मार्यों की width कितनी देनी है यह तो normal है जाहतर use होता है ठीक है एच space की आपको horizontally space कितना देना है जैसे कि मैंने यहाँ पर दिया था उसके बाद आपने बड़ा loop right guys guys at the end मैं आपको एक last attribute बताना चाहता हूं इसका scroll delay ठीक है scroll delay मतलब यह ज्यादा use होता नहीं है इसका हाला कि आपको इसकी need बढ़ सकती है बट इसका ज्यादा use होता नहीं है guys इसका मतलब है कि आपका जो scroll हो रहा है text यहां से यहां तक का वो कितनी देर में हो रहा है यानिकि इसका interval कितना है ठीक है तो guys यह milliseconds में travel करता है पहले जीज दूसरी चीज़ यह है कि जो इसकी default value होती है 85 ठीक है तो 85 से आप lower रखेंगे कोई भी 70 60 तो आपको ज़्यादा फरक नजर नहीं आएगा ठीक है guys तो मेरा तो कहना यहीं है कि अग यह से कि 500 कुछ कर देता हूं ताकि आपको बस समझ में है ठीक है यह देखिए कि यह interval 500 ठीक है 20 seconds में complete होगा इस तरीके से यहाँ पर scroll delay करना है scroll amount मतलब speed scroll delay मतलब कितना delay हो रहा है तो guys उमीद है कि आपको mark you और mark you के attributes सारे समझ आ गए होंगे